Hello guys, welcome back to Gyanvarsha. आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे photosynthesis. तो हम लोग सीरीज में photosynthesis's भी कंप्लीट करेंगे। तो आज ये पार्ट है, पार्ट फर्स्ट है, इसमें हम लोग बेसिक्स पढ़ेंगे photosynthesis, ठीक है। तो मैं बिल्कुल बेसिक लेवल से photosynthesis स्टार्ट कर रही हूँ। अच्छा, अब ध्यान से सुनिए, और जैसे जैसे मैं पढ़ा रही हूँ आप लोग वैसे वैसे समझते हुए चलिए, आपको बहुत ईजी तरीके से photosynthesis समझ आएगा। अच्छा देखिए, ध्यान से सुनिएगा। पहले हम ये समझते हैं कि photosynthesis, देखिए हम कहते हैं कि photosynthesis एक बेसिकली क्या है, फिजियोकेमिकल प्रोसेस है। फिजियोकेमिकल प्रोसेस, photosynthesis क्या है, एक फिजियोकेमिकल प्रोसेस, ठीक है। इसमें क्या होता है, लाइट एनर्जी, लाइट एनर्जी जो है कन्वर्ट होती है इसमें, केमिकल एनर्जी। अच्छा, अभी आपको समझ आएगा फिजियोकेमिकल प्रोसेस क्या है, लाइट एनर्जी कैसे कन्वर्ट हो रही है केमिकल एनर्जी। ध्यान से सुनिएगा। देखिए ये मेरी एक लीफ है, मैं बना लेती हूँ। लीफ में हमें पता है हमारे सेल्स होते हैं, मीसोफिल सेल। मैं एक बड़ा सा मीसोफिल सेल बना रही हूँ, बड़ा बना रही हूँ मैं एक, ठीक है, छोटे छोटे काफी सारे होते हैं मीसोफिल में एक, क्योंकि हमें समझना है प्रोसेस में, एक मीसोफिल सेल बना रही हूँ। अच्छा देखिए ये क्या है मेरा मीसोफिल सेल। अब ध्यान से देखिएगा कि क्या होता है, ध्यान से देखिए, ग्लूकोज है, ठीक है, ये साइटोप्लाज्म में बेसिकली ग्लूकोज क्या होता है, ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ यूज होके ग्लूकोज कन्वर्ट होता है आपका पायरुवेट में। ग्लूकोज जो है पायरुवेट में कन्वर्ट होता है, आपको पता है इसे हम बोलते हैं ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है। Then क्या होता है आपका, आपका माइटोकॉन्ड्रिया होता है, मीसोफिल सेल है, में क्या है आपका ये माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। अब क्या होगा, ये पायरुवेट जाएगा, ठीक है, आपको पूरी प्रोसेस में यहाँ नहीं समझा रही, लेकिन पायरुवेट जाएगा, क्रेब्स साइकिल चलेगी, ठीक है, और क्रेब्स साइकिल हमारी चलती है, और then हमारा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन चलता है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, ठीक है, और इससे हमें क्या मिलते हैं, एटीपीज मिलते हैं। क्या मिलना शुरू हो जाते हैं, एटीपीज, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया हमें क्या देता है, काफी सारे एटीपीज देता है, इसीलिए हम इसे माइटोकॉन्ड्रिया को क्या बोलते हैं, power house of the cell, mitochondria है ये। ठीक है? Then साथ में हमें क्या मिलेगा, CO2, CO2 भी रिलीज करता है। अब ध्यान से सुनना, मीसोफिल सेल में माइटोकॉन्ड्रिया के साथ एक और ऑर्गेनेली प्रेजेंट होता है जिसे आप बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। तो लेबलिंग कर देते हैं।
क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। अब क्लोरोप्लास्ट में क्या होता है, ये CO2 जो आपका माइटोकॉन्ड्रिया ने प्रोड्यूस किया, CO2 H2O के साथ मिलके आपका ग्लूकोज बनाता है C six H twelve O six, ठीक है, प्लस ऑक्सीजन रिलीज होती है, ठीक है। अब देखो ये, ये जो ग्लूकोज है, जो यहाँ पर ग्लूकोज कन्वर्ट हो रहा था पायरुवेट में, ये ग्लूकोज कहाँ से आया? प्लांट अपना खुद ग्लूकोज बनाता है। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, ध्यान से सुनो मेरी। देखो हम, हम में और प्लांट में क्या डिफरेंस है। प्लांट जो है अपना ग्लूकोज खुद बनाते हैं, जबकि हम लोग जो है ग्लूकोज वो कंज्यूम करते हैं, ठीक है, हम डिपेंडेंट हैं, जबकि प्लांट जो है, अ, ग्लूकोज अपना खुद बनाएगा। हम जैसे कि, अ, प्लांट से लेंगे ग्लूकोज, एनिमल से लेंगे, हम कहीं सोर्स से लेंगे, लेकिन जो एनिमल है, जो प्लांट है, वो अपना ग्लूकोज खुद बनाएँगे। मैं आपको समझाती हूँ कैसे। जैसे ये लीफ है, ठीक है, ये क्या है, पूरी लीफ। लीफ में हमने एक मीजोफिल सेल को बड़ा करके देखा कि क्या होता है। तो ग्लूकोज जो है ऑक्सीजन के साथ मिलके पायरुवेट बनेगा, ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है, परफॉर्म होगी। पायरुवेट गया क्रेब्स साइकिल में, क्रेब्स साइकिल चलती है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, ये पूरी सीरीज मैंने वीडियो की डाल रखी है, आप देख लीजिएगा केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री की साइकिल्स में, ठीक है। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन से आपको खूब सारे एटीपीज मिलेंगे। देन एटीपीज मिलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया में, और माइटोकॉन्ड्रिया को खूब सारे एटीपीज देता है, एज वेल एज CO2 मिलती है। अब ये CO2 जो है, CO2 का फिक्सेशन होता है, तो ये जो CO2 है वो यूज होती है, एक और ऑर्गेनेली होता है हमारा क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, प्लांट पे एक और ऑर्गेनेली प्रेजेंट होता है, एक और ऑर्गेनेली होता है प्लांट में क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट में क्या होता है, ये CO2 plus H2O मिलके C six H twelve O six, जो कि बेसिकली क्या है आपका ग्लूकोज, वो उसे बनाता है और ग्लूकोज जो है अगेन ये यूज करता है अपना, ठीक है। अब बात करी जाए तो CO2 as well as mitochondria से तो ये लेता ही है, एज वेल जो माइटोकॉन्ड्रिया प्रोड्यूस करता है CO2, वो क्लोरोप्लास्ट वो CO2 तो यूज करता ही है, एज वेल एज बाहर से भी CO2 लेता है। भाई उसे बहुत सारी CO2 को कन्वर्ट करना है अपने, अ, ग्लूकोज को बनाने के लिए, तो वो बाहर से भी क्या लेता है, CO2 को लेता है। और क्लोरोप्लास्ट बाहर से CO2 को लेने के बाद क्या करता है, कन्वर्ट करता है ग्लूकोज में, और ऑक्सीजन जो है ये क्या करता है, बाहर रिलीज करते हैं, ठीक है। अब चलो अब आगे चलते हैं, ध्यान से देखना। देखो अब बात करते हैं हम कि ऐसे कौन से, ऐसे कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जो ये photosynthesis करते हैं। फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म, कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जो photosynthesis करते हैं, ध्यान से देखना। देखो फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म को हमने दो बेसिस पे क्लासिफाइड, अ, किस बेसिस पे क्लासिफाइड किया है? फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म को हमने क्लासिफाइड किया है on the basis of generation of oxygen.
basis of generation of oxygen, oxygen के बेसिस पे। तो दो पार्ट में हमने क्लासिफाइड किया है, ऑक्सीजेनिक एंड एनऑक्सीजेनिक। ठीक है, अगर मैं एनऑक्सीजेनिक की बात करूं, इसमें कौन से आते हैं आपके, अगर एग्जाम्पल की बात की जाए तो green and green purple photosynthetic bacteria. ठीक है, और ऑक्सीजेनिक की अगर बात की जाए, ऑक्सीजेनिक फर्दर क्लासिफाइड होते हैं आपके यूकैरियोट्स में, यूकैरियोटिक एंड प्रोकैरियोटिक। अगर बात की जाए प्रोकैरियोटिक की, प्रोकैरियोटिक में कौन आते हैं आपके, साइनोबैक्टीरिया। अगर मैं यूकैरियोटिक की बात करूं, यूकैरियोट्स में अगेन फर्दर इसे क्लासिफाइड किया गया है टू पार्ट्स में, one is green plants, another one is photosynthetic protist. ठीक है, अच्छा फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट जैसे कि एग्जाम्पल में आप ले सकते हैं यूग्लीना। ठीक है, मैं रिपीट कर रही हूँ, फोटोसिंथेटिक बेसिकली photosynthesis किस में होती है, तो फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म हम देख रहे हैं, इसे क्लासिफाइड किया है इसे पूरे को on the basis of generation of oxygen. ठीक है, ऑक्सीजेनिक होते हैं और कुछ होते हैं एनऑक्सीजेनिक। ऑक्सीज ऑक्सीजेनिक में आपको फर्दर क्लासिफाइड किया गया है यूकैरियोटिक एंड प्रोकैरियोटिक। यूकैरियोटिक को फर्दर क्लासिफाइड किया गया है green plants and photosynthetic protist, जबकि प्रोकैरियोटिक कौन से हो गए आपके, साइनोबैक्टीरिया। एनऑक्सीजेनिक की बात करूं तो मैं green and purple photosynthetic bacteria. ठीक है, अब चलिए ध्यान से देखिएगा। अच्छा, बात की जाए, अगर बात की जाए कि आपके ऑक्सीजेनिक कौन से हैं, मतलब आ, मतलब क्या है ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म का एंड एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेटिक का। देखिए मतलब समझिए, देखिए आपने अगर मैं ऑक्सीजेनिक की बात करूं, ऑक्सीजेनिक की, ऑक्सीजेनिक में बेसिकली आपको पता है CO2 plus NCO2, NCO2 plus NH2, H2O, light energy आएगी। ठीक है, लाइट एनर्जी के साथ मिलके ये क्या बनाएंगे, H2N plus NH2O plus generation of oxygen, N generation of oxygen. तो ये हो गया आपका ऑक्सीजेनिक photosynthesis. जबकि अगर मैं बात करूं एन ऑक्सीजेनिक photosynthesis की, एन ऑक्सीजेनिक photosynthesis, एनऑक्सीजेनिक photosynthesis देखिए आप, CO2 plus H2A, light energy आएगी, ये लाइट एनर्जी है, ऊपर भी लाइट एनर्जी, और क्या आपको मिलेगा, C H two H two N, यहाँ पर N plus two A plus H two O, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है, ऑक्सीजन ना मिलके टू ए मिल रहा है। तो ये एच टू ए बेसिकली आपका कुछ भी हो सकता है, जैसे एच टू एस हो सकता है, ठीक है, एच टू हो सकता है सिंपली, तो कुछ भी हो सकता है। एन ऑक्सीजेनिक और आई थिंक ऑक्सीजेनिक में आपको डिफरेंस समझ आया होगा। ऑक्सीजेनिक photosynthesis में आपको जनरेशन ऑन, मतलब हमने यहाँ पर जो क्लासिफिकेशन किया है on the basis of generation of oxygen के बेसिस पर ही हमने क्लासिफिकेशन किया है। चलिए अब नेक्स्ट समझते हैं आगे चीज़ों। देखिए ये आपने लीफ देखी, ठीक है, आ, इतना पार्ट तो आपको आई होप से इतना पार्ट समझ आया होगा। आगे देखो आप लोग मेरे साथ, देखो ध्यान से देखिएगा कि हम, आ, पहले हम लोग एक चीज समझते हैं, क्लोरोप्लास्ट को समझते हैं। पहले पहले हम लोग क्लोरोप्लास्ट को समझ, क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर हम लोग बिल्कुल बेसिक समझ रहे हैं, क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर समझना। देखिए क्लोरोप्लास्ट हमें पता है डबल मेम्ब्रेन का होता है, टू मेम्ब्रेन लेयर्ड होती है, ठीक है। तो क्लोरोप्लास्ट की अगर बात की जाए, इसमें आपका, क्योंकि ये सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली है, हम सबको पता है, तो इसमें अपना खुद का डीएनए होगा, ठीक है, खुद का अपना क्या होगा, डीएनए, और इसमें राइबोसोम्स होते हैं सेवेंटी एस। अब ध्यान से देखो, ये देखो, ये जो रीजन है, जो ये, अच्छा इससे पहले एक चीज देखिए, ये एक कॉइन लाइक स्ट्रक्चर होता है, कॉइन लाइक स्ट्रक्चर जिसे हम बोलते हैं थाइलेकॉइड। कॉइन लाइक स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, थाइलेकॉइड। देन कई सारे कॉइन मिलके, पाइल्स ऑफ कॉइन, ठीक है, मतलब कई सारे कॉइन इकट्ठे हो जाते हैं, इसे हम बोलते हैं पूरे को ग्रेनम, ठीक है। अब इस तरीके से काफी सारे होंगे ग्रेनम।
सब क्या है, ये ग्रेनम है, ठीक है। अच्छा, का, काफी सारे ग्रेना, ग्रेनम को मिला के ग्रेना बोलते हैं, ठीक है, ग्रेना। अच्छा, ये जो आपके ग्रेनम है ये कनेक्टेड रहते हैं, ये देखिए ये इस तरीके से कनेक्टेड रहते हैं, इस तरीके से। तो इसको क्या बोलते हैं हम, जिससे ये कनेक्टेड है, ये इसे क्या बोलते हैं, स्ट्रोमा लैमेली, स्ट्रोमा लैमेली। और ये जो रीजन है, जो क्लोरोप्लास्ट के अंदर डार्क डार्क कलर का जो आपको रीजन दिख रहा है, ये जितना भी ये रीजन है इसे हम बोलते हैं स्ट्रोमा। मैं रिपीट कर रही हूँ मैंने क्या क्या बोला। देखिए क्लोरोप्लास्ट है बेसिकली, हमें पता है ये क्या होता है, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली होती है, प्लांट में प्रेजेंट होता है सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली। ध्यान से देखिएगा, ये, अ, डबल मेम्ब्रेन का होता है, टू, टू मेम्ब्रेन का होता है। ये इसमें खुद का ही डीएनए होता है, सेवेंटी एस राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। ये जो एक सिंगल कॉइन लाइक जो स्ट्रक्चर होता है उसे हम बोलते हैं थाइलेकॉइड। काफी सारे कॉइन मिलके, काफी सारे थाइलेकॉइड मिलके बनाते हैं ग्रेनम को, ठीक है। काफी सारे ग्रेनम को बोलते हैं हम ग्रेना, ठीक है। अच्छा, ये क्या है, पूरा ग्रेनम, ठीक है। काफी सारे ग्रेनम मिलके बना रहे हैं ग्रेना। अच्छा, ये ग्रेनम एक दूसरे से जुड़े हुए कैसी हैं, तो ये जुड़े हुए हैं स्ट्रोमा लेमिली की हेल्प से। तो जिस, जिस चीज से ये जुड़े हुए हैं उसे बोलते हैं हम स्ट्रोमा लेमिली, ठीक है। अब आगे चलिए, देखिए तो अच्छा, यहाँ पर जो आपका कलर देखिए थाइलेकॉइड में या फिर आप कह सकते हैं ग्रेन, ग्रेनम में क्या फिल्ड रहता है, ग्रेनम फिल्ड रहते हैं क्लोरोप्लास्ट से। इस तरीके से देखिए, मैं ब्लू कलर की फिलिंग कर रही हूँ ना, ये किससे फिल्ड रहते हैं, क्लोरोप्लास्ट से फिल्ड रहते हैं, क्लोरोप्लास्ट, not chloroplast, chlorophyll से फिल्ड रहते हैं, से फिल्ड रहते हैं क्लोरोफिल से, ठीक है, फिल्ड विद क्लोरोफिल। अच्छा, आगे देखो, अब ध्यान से देखना आप लोग कि photosynthesis जो है, photosynthesis हमारी एक होती है लाइट रिएक्शन photosynthesis में, ये अकेली रिएक्शन नहीं है photosynthesis. photosynthesis में दो रिएक्शन होती है, एक होती है लाइट रिएक्शन और दूसरी होती है डार्क रिएक्शन।
ठीक है, एक होती है लाइट रिएक्शन और एक होती है डार्क रिएक्शन। लाइट अभी मैं आपको समझा रही हूँ, आप बहुत अच्छे से समझ आएगा, ध्यान से सुनिए। लाइट रिएक्शन जो है अकर करती है, occurs in grana and stroma lamellae, और जो डार्क रिएक्शन है वो कहाँ अकर करती है, स्ट्रोमा में। कहाँ अकर करती है, स्ट्रोमा में। ध्यान से देखिएगा, मतलब क्या है लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन का। जैसे कि आपको देखिए, ये आपका पूरा क्लोरोफिल है, क्लोरोप्लास्ट है पूरा, पूरा क्या है आपका, क्लोरोप्लास्ट है पूरा, ठीक है। अब इसमें यहाँ पर आपका बेसिकली ये थाइलेकॉइड्स है, ग्रीन कलर में बनाते हैं, ये थाइलेकॉइड्स है, ठीक है, थाइलेकॉइड्स। थाइले देखिए सनलाइट आएगी, अब आपको डेफिनेशन का मतलब भी समझ आएगा कि फिजियोकेमिकल प्रोसेस का मतलब, ठीक है। ये सन है, सनलाइट आएगी, सनलाइट आई, ठीक है। तो जो क्लोरोफिल है, जो क्लोरोप्लास्ट है वो ट्रैप करता है सनलाइट को, ठीक है। तो क्लोरोफिल पे, क्लोरोप्लास्ट पे सनलाइट पड़ी, ठीक है। सनलाइट होने से, सनलाइट के प्रेजेंस में क्या होगा कि एटीपी और एनएडीपी, एटीपी एंड एनएडीपीएच बनेंगे। अब ये समझ में आएंगे ये सारी प्रोसेस आगे चल के कि कैसे बनते हैं। जैसे ही आ, ए, क्या बनेंगे, लाइट रिएक्शन हो गई है, ये लाइट रिएक्शन वाला हम लोग आगे फर्दर डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन क्या हुआ, सनलाइट पड़ी, क्लोरोप्लास्ट ने ट्रैप किया सनलाइट को, ठीक है, और क्या बनाया, एटीपी एंड एनएडीपीएच, ठीक है। Then क्या होता है कि CO2 plus H2O मिलके, CO2 plus H2O, ये CO2 कहाँ से आई, आपको याद हो, माइटोकॉन्ड्रिया से। क्लोरोप्लास्ट में कहाँ से आई, माइटोकॉन्ड्रिया से, ठीक है, और बाहर से भी आएगी CO2 जो इन्वायरमेंट में है। CO2 plus H2O मिलके और इन ये ATP and NADPH ये क्या होंगे, यूटिलाइज्ड होंगे। ATP and NADPH utilised होंगे, CO2 plus H2O मिलके क्या बनाएंगे, C six H twelve O six, basically glucose plus oxygen, C six H twelve O six. तो ये जो रिएक्शन है, अच्छा ये बनाएंगे और साथ में क्या निकलेगा, एडीपी ADP and NADP। फिर ये एडीपी एंड एनएडीपी जाएंगे, ठीक है, और ये एटीपी एंड एनएडीपीएच में कन्वर्ट होंगे, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है, देखो जो लाइट, सनलाइट की वजह से जो एटीपी एंड एनएडीपीएच बने उसे हमने बोला लाइट रिएक्शन। जो ये प्रोसेस है जिसमें CO2 और H2O में, CO2 plus H2O, ये कहाँ हुआ है ये प्रोसेस? स्ट्रोमा में। CO2 plus H2O मिलके क्या बनाया उन्होंने? C six H twelve O six, basically वो क्या है? ग्लूकोज। तो ये क्या है आपकी डार्क रिएक्शन। अब ध्यान से सुनना मेरी बात आप लोग, ऐसा नहीं है कि डार्क रिएक्शन डार्क में होती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सिर्फ हमने डिफ्रेंशिएट करने के लिए लाइट रिएक्शन को दूसरी रिएक्शन से डिफ्रेंशिएट करने के लिए उसका नाम रख दिया डार्क रिएक्शन, ठीक है। लाइट रिएक्शन, ध्यान से सुनो, लाइट रिएक्शन डिपेंडेंट है लाइट पे, डार्क रिएक्शन, डार्क रिएक्शन आपकी डिपेंडेंट है, डिपेंडेंट है किस पर? लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट्स पर। मैंने दोबारा मैं रिपीट कर रही हूँ, लाइट रिएक्शंस जो है वो डिपेंडेंट है सनलाइट पे, ठीक है, लेकिन डार्क रिएक्शन किस पे डिपेंडेंट है? डार्क रिएक्शन इंडिपेंडेंटली डिपेंडेंट है। मैं लिख दे रही हूँ, dark reaction independently dependent on the sunlight, independently, not independent, indirectly, indirectly, indirectly dependent है किस पे? सनलाइट पर। कैसे इनडायरेक्टली डिपेंडेंट है? क्योंकि डार्क रिएक्शन क्या यूज कर रही है? एटीपी एंड एनएडीपीएच को, जो कि किसके प्रोडक्ट है? लाइट रिएक्शन की। तो ये हाथ के हाथ, मतलब तुरंत की तुरंत साथ के साथ डार्क रिएक्शन लाइट रिएक्शन के साथ चलती रहती है। लाइट रिएक्शन से एटीपी एंड एनएडीपीएच बनेंगे और एटीपी एंड एनएडीपीएच जो है CO2 plus H2O use करेंगे और ग्लूकोज को बनाएंगे, ठीक है। ग्लूकोज बनेगा साथ के साथ, ऐसा नहीं है कि लाइट नहीं होगी, सनलाइट की प्रेजेंस में ही होती है डार्क रिएक्शन, लेकिन लाइट रिएक्शन से डिफर करने के लिए, उसे अलग करने के लिए हमने डार्क रिएक्शन नेम दिया है, ठीक है। डार्क रिएक्शन इनडायरेक्टली डिपेंडेंट है सनलाइट पर। कैसे इनडायरेक्टली डिपेंडेंट है? क्यों? कि वो प्रोडक्ट को यूज कर रही है एटीपी एंड एनएडीपीएच को। आई होप आप लोगों को इतना पार्ट तो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। देखो एक बार इजी वे में समराइज्ड करती हूँ। अच्छा, अब आपको ये समझ आ रहा है हम इसे फिजियोकेमिकल प्रोसेस क्यों बोल रहे हैं? ध्यान से सुनो, देखो सुनना मेरी बात, हम इसे फिजियोकेमिकल प्रोसेस क्यों बोल रहे हैं? photosynthesis एक फिजियोकेमिकल प्रोसेस है, इसमें आपका फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म कन्वर्ट करता है, कोई फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म है, हमने सारे फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स देखे, तो इसमें क्या होता है, फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म कन्वर्ट करता है आपकी लाइट एनर्जी को, ठीक है, किसमें कन्वर्ट करता है? केमिकल एनर्जी में, ठीक है, in the form of reducing power, in the form of reducing power and use these chemicals to drive carbon dioxide fixation. ये समझ आएगा मैं क्या कहना चाह रही हूँ। देखो मैंने क्या बोला कि photosynthesis एक फिजियोकेमिकल प्रोसेस है। इसमें इसका मतलब क्या है कि फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म लाइट एनर्जी को कन्वर्ट करते हैं केमिकल एनर्जी में, इन द फॉर्म ऑफ, किसकी फॉर्म में, रिड्यूसिंग पावर। रिड्यूसिंग पावर कौन सी हो गई आपकी, जैसे कि आपका एटीपी एंड एनएडीपीएच। एटीपी और एनएडीपीएच देखा आपने, लाइट एनर्जी से निकलेंगे प्रोडक्ट एटीपी एंड एनएडीपीएच। एंड और इन एटीपी एनएडीपीएच को यूज किया जाता है इन केमिकल्स को, केमिकल्स कौन से हो गए, एटीपी एंड एनएडीपीएच को यूज किया जाता है CO2 की फिक्सेशन के लिए। What is the meaning of CO2 fixation? कि आपका CO2 जो है H2O के साथ मिलके क्या बना रहा है, ग्लूकोज बना रहा है, ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन। तो CO2 fixation हो रहा है। CO2 fixation कैसे हो रहा है, हम किसको यूज कर रहे हैं, एटीपी एंड एनएडीपीएच को यूज कर रहे हैं। एटीपी एंड एनए, एटीपी एंड एनएडीपीएच को यूज करेंगे CO2 की फिक्सेशन के लिए। CO2 fixation means glucose बन रहा है, ठीक है। तो ये एक फिजियोकेमिकल प्रोसेस है photosynthesis. अच्छा, मैं समराइज कर रही हूँ। देखिए लीफ थी बेसिकली एक, हमने एक लीफ को समझा, लीफ है उसमें ये क्या है, बड़ा सा इस तरीके से मीजोफिल सेल्स रहते हैं। तो हमने एक बड़ा सेल कर बना के देखा, मीजोफिल सेल, उसमें ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया है, ये क्या है आपका माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, और ये क्या है आपका क्लोरोप्लास्ट, ऑर्गेनेली है बेसिकली। तो ग्लूकोज पायरुवेट में कन्वर्ट हुआ, पायरुविक एसिड में, पायरुविक एसिड क्रेब्स साइकिल में जाएगा, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन चलेगी, एटीपी मिलेंगे हमें खूब सारे। माइटोकॉन्ड्रिया इसलिए क्या कहलाता है, power house of the cell. अब ये और CO2 release करेगा, ठीक है। अब ये CO2 environment की CO2 भी यूज की जाती है, और माइटोकॉन्ड्रिया जो खुद CO2 release करता है उसे क्लोरोप्लास्ट यूज कर लेता है, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट बहुत चालाक है, क्लोरोप्लास्ट क्या करेगा, उसको CO2 को यूज कर लेगा, CO2 और वाटर के साथ मिलके ये क्या बनाता है, C six H twelve O six, basically जो कि क्या है आपका glucose, C six H twelve O six plus oxygen, ठीक है। अब ये ऑक्सीजन क्या है, रिलीज हो जाएगी बाहर। हमने फिर देखा कि कुछ कौन कौन से फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, तो on the basis of generation of oxygen के बेसिस पे हमने देखा ऑक्सीजेनिक एंड एनऑक्सीजेनिक। एनऑक्सीजेनिक का मतलब क्या है कि आपका एच टू ए, कुछ भी एच टू ए हो सकता है, एच टू एस हो सकता है, एच टू हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। जबकि ऑक्सीजेनिक में क्या होगा, आपका ऑक्सीजन जनरेट होगा। क्या जनरेट होगा, ऑक्सीजन।
देन एनऑक्सीजेनिक कौन से होते हैं? Green and purple photosynthetic bacteria. Oxygenic को फर्दर क्लासीफाइड किया गया यूकैरियोट्स एंड प्रोकैरियोटिक में। प्रोकैरियोटिक हो गए आपके साइनोबैक्टीरिया, यूकैरियोटिक हो गए आपके green plants and photosynthetic protist. Photosynthetic protist means आप एग्जाम्पल में ले लीजिए यूग्लीना, ठीक है, कई सारे होते हैं, यूग्लीना एग्जाम्पल में दे सकते हैं। अब हमने उसके बाद देखा क्लोरोप्लास्ट का structure. Double membrane bound, double membrane का होता है क्लोरोप्लास्ट, एक सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली है, क्योंकि सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली तो हमें पता है इसका खुद का डीएनए होगा, इसके पास सेवेंटी एस राइबोसोम होते हैं, और ये इस तरीके के कॉइन्स होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं थाइलेकोइड्स, ठीक है। थाइलेकोइड्स मिलके, काफी सारे थाइलेकोइड्स मिलके एक के ऊपर एक के ऊपर एक, जैसे सिक्के आप लगाते हैं ना, कॉइन्स आप एक के ऊपर एक पाइलअप कर देते हैं, तो ये पाइलअप होके क्या बनाते हैं, इनको हम बोलते हैं ग्रेनम, ठीक है। और काफी सारे ग्रेनम मिलके बना बोलते हैं ग्रेना, ठीक है। और ये ग्रेना एक ग्रेनम एक दूसरे से कैसे जुड़े हुए हैं? With the help of stroma lamellae. ये जो डार्क डार्क कलर का जितना भी रीजन, जितना भी रीजन आपको दिख रहा है, इसे हम बोलते हैं स्ट्रोमा, ठीक है। जितना भी बचा हुआ रीजन है इसे बोलेंगे हम स्ट्रोमा, ठीक है। देन अगर बात की जाए तो आपका क्लोरोफिल जो है प्रेजेंट रहता है, क्लोरोफिल भरा रहता है थाइलेकोइड्स में, ठीक है। जो क्लोरोफिल है वो फिल्ड रहता है थाइलेकोइड्स में। photosynthesis बेसिकली कोई एक रिएक्शन नहीं है, दो रिएक्शंस होती हैं, लाइट रिएक्शन, डार्क रिएक्शन। जो लाइट रिएक्शन है वो लाइट डिपेंडेंट है, डायरेक्टली डिपेंडेंट है सनलाइट पे, और वो क्या देगा आपको? एटीपी एंड एनएडीपीएच। ये एटीपी एंड एनएडीपीएच जो है CO2 plus H2O use करेंगे ग्लूकोज बनाने में, ठीक है। और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डार्क रिएक्शन। ऐसा नहीं है, अगेन आई एम सेइंग, ऐसा नहीं है कि डार्क रिएक्शंस डार्क में होता है जहां सनलाइट नहीं, ऐसा नहीं है। डार्क रिएक्शन का मतलब है कि वो लाइट पे डायरेक्टली डिपेंडेंट नहीं है, बट इनडायरेक्टली डिपेंडेंट है। इनडायरेक्टली डिपेंडेंट का मतलब क्या है कि वो एटीपी एंड एनएडीपीएच के प्रोडक्ट को यूज कर रही है। डार्क रिएक्शन क्या है? एटीपी एंड एनएडीपीएच को यूज कर रही है ग्लूकोज बनाने के लिए, ठीक है। आई होप गाइस आप लोगों को इतना पार्ट समझ आया होगा अच्छे से। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप कमेंट बॉक्स में कुछ बच्चे जैसे फील, हेजिटेट फील करते हैं तो आप मुझे Gyanvarsha query at the rate Gmail dot com पर इस मेल आईडी पर भी पूछ सकते हैं। ये जो मटेरियल है मैं अपलोड कर दूंगी Gyanvarsha टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम पर हमारा ग्रुप चैनल बना हुआ है Gyanvarsha के नेम से, तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पर मैं ये वाली जो पीडीएफ है वो अपलोड कर दूंगी। So thank you.